आज आपके लिए जो लेके आ रहा हूं वो आपके सपनों का महल है जो एक word है ये word हर किसी के दिल दिमाग में होता है कि at least मैं इतना पैसा कम हूँ कि अपना सपनों का महल बनाओ तो आज इस फ्लाट को दिखाने जा रहा हूँ मैं ये सैनिक नगर में है टू साइड ओपन है 100 स्वायर याड का है लिप्ड विद कापकिंग का है और 30 फिट चोड़ी रोड में इस से दूसरी चीज इस्ट और वेस्ट फेसिंग का है और सबसे बड़ी चीज है वो है LIC हाउसिंग लोन 6.90 इंटरस रेट पर LIC हाउसिंग का लोन तो मित्रों जो एक वर्ड है कि मेरा सपना साकार कब होगा वो सैनिक नगर की लोकेशन पे आने पर सैनिक नगर की लोकेशन ऐसी है जो हर उस आने वाले कस्टमर के अंदर के चाहत होती है At least मेरा फ्रैट हो तो सैनिक नगर में हो क्योंकि इसकी जो लोकालिटी है जो रोड की कटिंग है वो जनकपुरी विकासपुरी भी इसके आगे फेल होता है बहुत अच्छी लोकालिटी है और वो हर सीज है जो चाहिए आपको यहाँ पे और द्वारका अकास हॉस्पिटल जाने के लिए आपको पंदरा मिनट जाए पंदरा मिनट के अंदर आप अकास हॉस्पिटल में रहेंगे पंदरा मिनट में आप द्वारका मोड या नवादा मेट्रो में रहेंगे तो connectivity आपके पास में है आप walk भी कर सकते हैं आप convince भी जा सकते हैं तो मित्रो 100 गज on paper cover area 110 गज के आसपास east और west facing का LIC housing loan के लिए और ये flat आज live करने के पीछे reason क्या है आप सब लोग covid का wait कर रहे थे आज covid के लिए announcement आ गई ही कि आप देख सकते हैं 50% लोग जा सकते हैं तो वो लोग जो top floor with roof right with lift की demand लेके बैठे थे east और west facing का एक flat अभी हमारा balance रह गया है तो मित्रो इस चीज के लिए आप immediate आ सकते हैं देख सकते हैं और जो inventory मैं आपको दिखा रहा हूँ इसी building का top floor है अभी मैं upper ground पे खड़ा हूँ और जैसा मैं upper ground में काम आपको दे रहा हूँ same as it is आपको उपर दूँगा top floor पे जो demand जनक पूरी के ही same work हम यहां करके दे रहे हैं हमें तकलिफ क्या होती है कि जब हम पैसे मांगते हैं तो कहते हैं भाई सब इतना पैसा थोड़ी होता है तो अच्छी चीज की हमेशा कीमत होती है अग्याद ही आपके अंदर हुनर है तो उसकी कीमत आपको हमेशा मिलेगी तो मित्रों वीडियो दिखाने दे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आप सब से है कि मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना न भूले सेर करना न भूले क्योंकि आपके सयोग से ही हम उन लोगों तक पहुंच पाएंगे जिनकी जरूरत है तो मित्रों अब आईए मैं आपको फ्लाट दिखाता हूँ अभी मैं बिल्डिंग के फ्रंट पे खड़ा हूँ आप देख रहे हो मेरे पीछे 30 फिट चोडी रूड है दो दो गाड़ियां पाक है फिर भी गाड़ी निकलने के जगा है अब बैक में में साइटी की तरह है यह फ्लाट आप प्रॉपर गेट लगा है बिल्डिंग के एलेविशन देखे प्रॉपर पत्था लगा हुआ है आप देखे आईए अब मैं आपको फ्लाट यह है देखे पार्किंग पार्किंग का एरिया आप देख दूर नॉर्मली क्या कार पार्किंग ओल्ली चार गाड़ियों की पार्किंग है तो चार गाड़ियों की पार्किंग कितनी आप देखे प्रॉपर स्पेस निकल के आ र लगाए है जो हर किसी के फ्लोर के साथ अटेश है अब मैं आपको फ्लैट दिखाता हूँ आए अभी में फ्लैट के फ्रंट में खड़ा हूँ जैसा कि मैंने आपको नीचे लिट दिखाया था सेम एजरिस देखी कंडिशन्स प्रॉपर टाइल्स लगा रखी है यह लिट रस सेमिलिंग है एमसी वी आपका देखिए सारे फ्लैट की एमसी वॉक्स यहां प्रपर लगा दिया गया हमने और जो सबसे बड़ी चीज है आप देखिए स्टेर के साथ यह लाइट पूरे ऊपर तक चारों फ्लोरों में एजरिस मिलेगा दरवाजे में आप देखिए जो सन अब इस दरवाजे को में अगर बंद कर देता हूँ और फिर मैं आपको ड्राउंग रूम दिखाता हूँ इक सपना है कि यदी मैं पैसा लगाऊ तो इतना बड़ा ड्राउंग रूम हो कि मेरे ड्राउंग रूम प्लस डाइनिंग टेबल मेरा आराम से आजातीए यह आपक फिट के आसपास ये एरिया आता है तो 20 वाई 15 का जो साइज है वो आपका ड्राइग रूम का साइज है बहुत बड़ा और बिक साइज का इसके साथ ही आप देखिए यह LCD पैनल हमने यहां दिया है आप कितनी भी इंची की TV लगाना जाहें अपनी LCD लगाना जाहें आराम से उन्हले लगा सकते साvity यहां पर हम लाइट्स लगा के दे रहें आपको इस इस पर्तिस पास शार अपर मिल रहे है तो अपने आप में उसकी कीमत भीवैस्की होगी ने इस पुरिकलर अरियों को फॉने ब्लैंक चोड़ा है अलिए घर में आपका सोफा हो जोगा 5-seater, 6-seater, 7-seater तो उसके साथ छोटे-छोटे 20 होंगी छोटे चीज़े होंगी आप वो चीज़ नीचे आराम से रख सकते हैं इसके साथ ही ड्राइंग रूम को जो सबसे important work होता उसकी false link का work आप देखे false link पूरी उंदा और best quality की false link हमने पूरी चट को कबर करी है और lights इतनी है यदि आप जूमर ना भी on करें तो काफी lights है अभी कुछ lights हमने off कर रखी है यदि हम उनको भी on करते हैं तो आप देखे कितनी ज़्यादा रोसनी आपको मिल सकती है concern उसको off करने का साम का time है और इस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ आधी light में बना रहा हूँ और रोसनी की कमी नहीं है जब अर्जस्त है दोनों तरब से रोसनी आपको मिलती है तो मित्रो ये 100 गज का with roof right का flat पूरी market बे भूमने निकलेंगे ऐसा flat आपको नहीं मिलेगा lift with car parking LIC housing के दोरा अब आप kitchen देखे ऐसी kitchen जो आपका सपना है जो आपकी सोच एक storage ये particular part normally क्या है हम जब kitchen में होते हैं ऐसी चीज़े हमें नहीं मिलती है आप देखे यहाँ proper और आप अपना dining table यहाँ install कर सकते हैं तो kitchen के starting part में देखे आपको dining table के लिए proper space निकाला गया उदर से आपको भी चीज़े हैं यहाँ store करके यहदर आप दे सकते हैं आपका sofa आराम सूस पार्ट में लगता है आपका sink part यहाँ पे है proper यहाँ हमने mirror दे रखा है एक अच्छी quality के और sun mic और इसके सटाइल से जो दी है और इसकी जो sun mic हमने दी है वो उम्दा और best quality की है दोनों तरफ sun mic है front और back की sun mic है साथ में आप देखे storage और काम करने का तरीका यह particular एक एक छोड़ी छोड़ी बारिक से चीज़ें आप देखे जब हम मार्केट में लेने जाते है तो उनकी costing कितनी ज़्यादा हो जाती है तो आप इसके साथ यह नैनो वाइट का पत्था एक सो गच के फ्लैट में जब हम 60-60 लाख रुबे लेके चलने कोशित करते हैं तो नैनो वाइट हमें ढूनने को मिलता है नैनो वाइट अपने आप में बहुत ही costly हो बहुत अच्छी quality का माना जाता है चिमनी आपकी यहाँ लगी हुई है जो अलडी हम लगा के दे रहे हैं साथ में यह window आपका part आ गया और यहाँ पर देखिए यह बंद है यह देखिए यह storage है इसकी और काफी बड़ी storage कह सकते हैं आप इसको proper storage है साथ में इस पार्ट में आप देखिए काफी बड़ा जो kitchen का एक पार्ट कह सकते हैं देखिए storage handles पूरी market में ढूणेंगे तो आपको ऐसे handles मिलेंगे लेकिन cost आपको खुद समझनी होगी क्या cost होनी चाहिए यहाँ पे जो walls हम blank छोड़ते हैं आप देखिए पूरी walls को tiles से हमने cover किया है जबर जस जबर जस flavor निकाले एक बार कपड़ा मारेंगे आपका चेहरा इस tiles में नज़र आता है इन सब चीजों के बीच में एक छोटी सी चीज छोड़ दी है वो है इसकी flooring कहीं भी देखिए number of unit हम लोग दिखाते हैं क्या हूए कभी पत्थर का नाम लेता हूँ यहाँ पे हमने जो पत्थर यूज़ किया इसको बोलते हैं cutney marbles cutney marbles अपने आम में सब से अच्छा माना जाता है और इसकी जो चमक होती है at least एक बार polish होने के बाद आराम से आप 10 साल तब without polish रख सकते बस उसकी cleaning ढंग से होनी चाहिए तो cutney marbles only drying room नहीं all rooms even kitchen आपको हर जगा cutney marbles मिल रहा है kitchen हूँ bedroom हो drying room में अब आते हैं मैं balcony के front में यह है front का bedroom आप देखिए size के अगर मैं बात करता हूँ तो at least 12 by 12 का यह bedroom है 12 by 12 के bedroom में यह wallpaper आपकी choice के recording हम उपर change भी कर सकते जो भी wallpaper हमने लगाए है यह simple flat के लिए हमने लगाए है आप चाहेंगे तो यह change हो जाएंगे false link का work देखिए conceal lights proper लगाई है almira का design है आप देखिए जो work है अभी lock है चुकि storage रखा इसके अंदर समान रखा गया है proper और big size की यह almira आपको मिलती है उपर तक की साथ में इस पार्ट में देखिए windows window दो एक mosquito के साथ प्रस proper glass के साथ दोनों पार्ट में आप उसको window यहां मिलती है और जो front television में आप देख रहे है marvels यह marvels हमने दो color में combination इन सब की proper year moldings साथ में आप देखिए यहां पर जो SS की railing SS की railing के साथ जो work है वो अपने आप में best to best करने की कोशिस हमने करी है अब आपको मैं bedroom दिखाता हूँ bedroom दिखाने से पहले यह room के साथ यह LCD panel आप देखिए जो छोटी छोटी चीज़े है चुकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा यह मैं बारीक से बारीक चीज़ों को share करना जुरू करूँगा तो यह इस room का almira plus आपको LCD panel साथ में अब आपको मैं इसकी common toilet दिखाता हूँ यह है इस flat का common toilet यह आपका wall mounting toilets को बोलते है साथ में गीजर की fitting आपका sour यह 1-2-D इसको कहता है mixture यहाँ पे word basing आप देखिए यहाँ यह box बन चायत लगा के देंगे हम और proper जो work है जो tiles का work है और plus आप देखिए चोटी चोटी चीज़े यह बारीक सी चीज़े आप जब देखने हैं निकलेंगे शॉपिंग करते हैं तो आपको पैसा खर्च की यहाँ पर यह proper glass लगा के हम दे रहे हैं यह चोटी चोटी चीज़े हैं जो bathroom में हमारी necessity हमारी requirement को fulfill करती है तो यहाँ वो चीज़ हम आपको दे रहे हैं अब आपको मैं bedroom की तरब ले जा रहा हूँ दो bedroom मारे back में हैं आपको मैं वो दिखा रहा हूँ और साथ में आप देखिए यह आपकी entry हो गई इस bedroom की size जैसा कि मैं पहले बोला हूँ size यहाँ भी 11 वाई 11 गा और यह रहा back balcony का door इसके साथ यहाँ देखिए यहाँ पे almira combination style का combination देखिए storage देखिए और proper ऐसा नहीं कि यहाँ कोई conjuci की गई है जो हम पैसे आप से लेते हैं वो justify होते हैं कि क्या इसकी कीमत होनी चाहिए और कि जो मैंने पैसे दिये वो valuable है या नहीं यह wallpaper अभी pending है यह wallpaper हम कल या परसो लगा देंगे और first link कूरी एक छट को हमने cover करी है साथ में strip light आप चाहेंगे तो वो भी हम लगा के देंगे consist lights लगी हुई है अब साथ में यह back balcony है back balcony में इतर इतर back balcony में आप देखिए यह प्रॉपर हम grill लगा के यहां पर दे रहे है साथ में यह बहुत basic है जोन आपको यह points इसे चूटिया यहां पर already लगा के दे रहे है यह grill already installed हमने एक party के लिए कर रखा है चुकि already हमारी उस party से commitment है यदि आपको चाहिए तो वो आपकी costing पे है हमारी costing में नहीं रहेगा अब आपको तीसरा bedroom दिखाता हूँ जो master bedroom कह सकते है master bedroom master bedroom की तरह ही नदर आ रहा है आप देखेंगे दिल खोल के खुस हो जाएए यह है इसका golden favor look कि आप जब इसमें रहे और आप महसूस करें दिल से आप मों लगेगा कि वाकई जो चीद दी गई है वो अपने आप में best है तो मित्रो इस covid के दोरान इतनी अच्छी चीजे निकालना इस तरह की चीजे देना आप देखें storage के point दो से यह आपका dressing table है उपर से नीचे तक आप देखें इस part को proper storage है और big size की storage है आप यह देखें कितना बड़ा है storage और यह आपका dressing प्लस आपकी almira दोनों चीजे आपको complete मिलता है यह particular area खाली है आप यहाँ कुछ भी store कर सकते है साथ में जो false link और work है सुरूम के साथ वो भी काफी और उंदा new style का गिया है यह attached toilet है जैसा कि मैंने पहले कहा आपको यह attached toilet wall basing की fitting प्लस pot की fitting same mixture wall mounting toilet और tiles भी अपने आप में जिबरजस्ट वो चीज नहीं करी है जो सस्ती हो पूरा flat आपने देखा होगा ऐसा कोई काम दिखाई दिया जो मैंने सस्ता किया हो तो जब हम कोई सस्ता काम नहीं कर रहे है हम best to best करने के कुछिश करते है आप एक बार मैं फिर से रुक रहा हूँ रुक करके देखिए इस ड्राइग रूम का size और kitchen का जो look है क्या इतनी मक्षन चीज़ इतनी प्यारी चीज़ आपको लगता है तो मित्रो मैं आपको एक words बोला चाहूँगा पूरी market में हर किसी हमारे मित्रों के साथ आप बैठिए देखिए और उसे price discuss करिए price discuss करने के बाद एक call मुझे को भी करिए आपको एक लाक रुपै सस्ता flat बिलता है वो चाहे जिस rate पर meeting कर रहे हूँ बस आपके words जन्वीन होने चाहिए चुकि देना मेरे को है किस rate पर देना है वो मुझे पता है तो मित्रो market survey करने के बाद आप सुसील मित्रा के पास आईए आपको पूरी deal का एक लाक रुपै सस्ता flat मैं आपको दूँगा ये words आप record कर लीजे और उन सबी लोगों को जो बीटिक करने से पहले बीडियो दिखाते है भया ये flat आपने इतने पैसे का बूला है तो आपको मैं आज इस particular property का rate नहीं बता रहा हूँ लेकिन ये जरूर कह रहा हूँ ये flat चाहे जितने पैसे का मिले आपको एक लाग रुपे सुस्ता दूँगा पूरी market से इस चीज की guarantee है इसके बीच top floor का flat third floor with roof right east और west facing का lift का parking के साथ walk to 90 metro के साथ और LIC housing loan के द्वा LIC housing loan के लिए आप सोचिए पूरी market में सैनिक नगर में गिने चुने inventory है आपको मिलेगी ये flat आपके लिए अभी बना है और recently only one bigs के लिए है आप बाद में आएंगे sorry नहीं मिल पाएगा चुकि कल ये video live करते ही आप देखेंगे हो सकता है मैं इसको कल बेज़ दूँ ये हो सकता है मैं next big बेज़ दूँ अकास hospital के बास तुमित्रों आप से फिर से request है इस COVID के दौरान आप अपना पुरा ख्याल लखे और सुरच्चित रहे और जब भी आए अपने convention से आए safe होके आए और sister home channels को subscribe करें जब भी time मिले most welcome हर्याप मेरा office D14 किरन गाडन उत्तम नगर metropillar number 714 पे है और जब भी time मिले everyday 10 o'clock से लेके 7 o'clock मैं office में मिलूँगा everyday every time तो मित्रों आपका मित्र आपका वेट कर रहा है thank you